कॉंग्रिस की रास्ट्री अध्यक्ष मलीक अजुन खडगे के दौरे को लेकर विजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि यदी आपका मरी जिन्दा है तो सागर की धरती पर आपको माथा टेक कर माफी मांगनी चाहिए कॉंग्रिस सरकार के समय में सागर में अनुसूची जाती के भाई की जिन्दा जलाकर हत्या कर दी गई थी मुख्यमंत्री रहते कमलनात ने कोई कारवाई नहीं की थी विजेबी प्रदेश अध्यक्षी वीडी शर्मा ने कहा कि कॉंग्रिस अध्यक्ष मलीका अजुन खड़ गे आपके साथ जो पूर्व मुख्यमंत्री कमलनात बैठे थे वो 15 महिने इस प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे उनके कारिकाल के समय अनुसूचि जाती वर्ग के भाई धन प्रसाद अहिरवार की जिंदा जलाकर हत्या कर दी गई थी लेकिन कमलनात ने कोई कारवाई नहीं की थी आपको सागर की धरती पर माफी मांगनी चाहिए प्रदेश अध्यक्षी वीडी शर्मा ने कहा कि मलीका अजुन खडगे अपने नेताओं से पूछिए कि जब दलिद व्यक्ति को आलप संख्यक समुदाय का व्यक्ति मल खिलाता है तब उसकी बोलती क्यूं बंध हो जाती है मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस के सरकार का ये दोहरा चरित है जिनदा चला करके अत्या कर दी गई थी के लिगन आपके भगल में बेठे स्रीमान खरप्षननाक कमल्नाची ने उस पर किसी प्रकार की कोई कारवाई नहीं कि उसके बारे में हिलाज की भी चंता नहीं की थी और उसकी मौत हो गई जिंदा जिलाकर के मार दिया गया था मैं मैं बड़ी गंभीता के साथ कहना चाहता हूँ गर आपके अंदर जरावी जमीर है तो आपको उस धर्ती पर जरूर मापी मांगनी चाहिए ऐसे दलित विरोधी जो कॉंग्रेस की सरकार कमलनात और दिविजय सिंग के नेतरत में चल दे कि इसका जबाबी मत्यप्रद्रेस मांगता और आपको इस बात के लिए मापी मांगनी चाहिए कि मैं खड़गे जी कहना चाहता हूं कि आपके लेता जो आपके साथ गटे हुए हैं उनसे आप पूछिए कि जब दलित व्यक्ती को जब कोई अलपसंग्छक समुदाय का व्यक्ती उससे विष्टा खिलाता है तब आपके नेताओं की बुल्ति क्यों बंद हो जाती है इसी मद्यप्रदेश के अंदर अलपसंग्छक अपराधियों ने यह दलित समाज के भाई को विष्टा खिलाई तब ना कमलनात बोले न दिग्विजे सिंग बोले ना आपकी पार्डी की कोई आबाज देखे तो इस दोहरा चरित्र मध्यप्रदेश के अंदर कॉंग्रेस की सरकार का है पूर्वाजपाल अजिच कुरेशी के बयान पर विडी शर्मा ने कहा कि दिग्विजे सिंग कोई बयान देते हैं हिंदुत पर प्रहार करते हैं तब आपके लोग कुछ नहीं बोलते अजिच कुरेशी ने जो कहा है ये क्या है अपना स्टेंड क्लियर कीजिए कॉंग्रेस क किस दिशा में किस प्रकार के दोहरे चरित्र की राजनीती मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस करने का प्रयास कर रही है विडी शर्मा ने कहा कि आप मध्यप्रदेश में पहुंचें लेकिन आपके पुत्र प्रियंग खड़गे हिंदी विरोधिये वेशुद्ध हिंदी का करते हैं आपके बेटे इस देश में हिंदी विरोधी होने का केवल बयान ही नहीं देते बलकि हिंदी भाशी राज्यों पर प्रहार भी करते हैं इसके लिए भी आपको माफी माँगनी चाहिए दिख विजय सिंग कोई बयान देते हैं इंदुत पर प्रहार करते हैं और एक और अभी आज तो कौन से पुरेशी हैं उन्होंने कहा है उन्होंने कहा है कि क्या है अरे अपना स्टेंड किलियर करिए कॉंग्रेश किस दिसामें है और इसलिए इस प्रकार के जो दोहरे चर्त्र की राजनीती मध्यप्रदेश के अंदर कॉंग्रेश करने का जो प्रयास कर रही है यह भी जंता आपसे जरूर पूछना चाहती है लेकिन मैं तो यह मानता हूं कि अगर उन्हें जराबी ऐसा लगता है कि वो दलित नेता हैं तो दलित नेता होने के नात्य से उन्हें जरूर इस वाद की भारती जन्ता-पार्टी की सरकार की प्रसंसा करने चाहिए कि जिस सागर की धरती पर आप रहें आज वो सागर की धरती पर जन्त्रव्णाजी वाहराज का भप्य-100 करोड के मंदर के निर्मान का भूमपुजयमानी प्रधानमंत्री जी करके गए आप प्रधानमंत्रीजी को अगर आभार करेंगे तो साएथ अच्छा होगा और इस देश के अंदर आप यहां पर मद्ध्यप्रदेश में पहुंचें लेकिन आपके पुत्र प्रियंक घड़के जी कहते हैं कि हिंदी विरोधी कि सुद्ध हिंदी का विरोध करते हैं उनको ज्वेनसी है तो यह भी मद्ध्यप्रदेश पूचना चाहता है